ये मंत्री जी, उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल में कई जिलों में पानी नहीं पड़ा है, बारिश नहीं हुई है, जिससे किसान परेशान है, अपना धान नहीं बो पा रहा है। तो क्या सरकार ने क्या व्यवस्था करी है, क्या उनको मदद दी जा रही है?
देखिए, मैं तो यही कहूँगा कि ऊपर वाला भगवान जो है जल्दी बारिश लेके आए, जिसकी छोटी मोटी समस्या जो समस्या है वो दूर हो।
बस बिल्कुल यही कॉन्फिडेंस चाहिए मंत्री जी। मैं तो कहता हूं कि दुनिया भर की जितनी दिक्कतें हैं सबको भगवान भरोसे ही छोड़ देते हैं। गृह मंत्रालय, कृषि मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय, हर जगह भगवान की बड़ी बड़ी मूर्तियां लगा देते हैं। आईएएस, आईपीएस, पीसीएस अधिकारियों की जगह कुछ ऐसे लोग रख देते हैं जो दिन भर भगवान के सामने प्रार्थना करे कि प्रभु हम कुछ ना करेंगे, जो करना है आप ही कीजिए। बताइए, पूर्वांचल और बुंदेलखंड में किसानों की बूढ़ी आंखें पथराने लगी हैं। वो आंखें जिन्हें लहलहाते खेतों को देखने की आदत थी, वो बूढ़े शरीर जिन्हें खेतों की मेड़ पर हर बरसात में रपट जाने की आदत थी, मॉनसून की बेरुखी के चलते वो उल्लास और उमंग विहीनी हो गई है। वजह, समूचे पूर्वांचल और बुंदेलखंड में धान की रोपाई और खरीफ की फसलों की बुआई नहीं हो पाई है। खरीफ की जो फसलें पहले बोई गई थी वह भी सूख कर दरकने लगी हैं। लोग त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहे हैं। मंत्री जी भगवान से अपील कर रहे हैं कि जल्दी से बारिश लेकर आए ताकि छोटी मोटी समस्याओं का समाधान हो सके। ये बात कोई और कहता तो मान भी लेते, लेकिन जब खुद कृषि मंत्री इतनी बड़ी समस्या को छोटी बता रहे हैं तो किसानों को भगवान ही बचा सकते हैं। पूर्वांचल में बारिश ना होने की वजह से किसान अपनी आंसुओं से खेत सींच रहे हैं। फसलें तैयार नहीं हुई तो अगले साल घर का चूल्हा कैसे जलेगा, इस चिंता में किसान परेशान हैं। और मंत्री जी कह रहे हैं कि भगवान जल्दी से बारिश लेकर आए। वाह! तो हुआ ये कि UP Tak ने किसानों की समस्या को लेकर मंत्री Baldev Singh Aulakh से सवाल पूछ लिया। पूछा कि हुजूर बताइए, सूखा पड़ गया है, किसान परेशान है, सरकार की ओर से सूखे से निपटने के लिए क्या तैयारियां हैं? जवाब मिला, भगवान भरोसे। जब आगे सवाल पूछा तो तुरंत मंत्री जी पहले तो मौसम वैज्ञानिक बन गए और फिर बाद में कृषि विज्ञान पढ़ाने लगे। लेकिन यह साफ नहीं हो पाया कि मंत्री जी कहना क्या चाहते हैं।
ये मंत्री जी, उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल में कई जिलों में पानी नहीं पड़ा है, बारिश नहीं हुई है, जिससे किसान परेशान है, अपना धान नहीं बो पा रहा है। तो क्या सरकार ने क्या व्यवस्था करी है, क्या उनको मदद दी जा रही है?
देखिए, मैं तो यही कहूँगा कि ऊपर वाला भगवान जो है जल्दी बारिश लेके आए, जिसकी छोटी मोटी समस्या जो समस्या है वो दूर हो, क्योंकि धान बहुत ज़रूरी है और बरसात का मौसम भी बहुत बरसात लेट हो चुकी है, क्योंकि किसान 15 जून के बाद बरसात का पीरियड माना जाता है और आज हम 14-13 तारीख हो चुकी है और बरसात कहीं भी बरसात का कहीं पड़ना नहीं हुआ, तो किसानों के लिए बड़ी दिक्कत है और ख़ास करके बुंदेलखंड तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है। और फिर भी सरकार उसमें प्रयास कर रही है और काफ़ी, और जो भी किसानों की मदद होगी वो सरकार करने को तैयार है।
खैर, इसके आगे हम क्या कहें, इसे ही तो कहते हैं भोलापन तेरा भा गया हमको, सादगी पर तेरे मरते हैं हम। रामपुर से आमिर खान की रिपोर्ट, UP Tak।